दोस्तो ये कहानी है 15 साल के महान प्रांतिकारी बच्चे की जिसे अगली सुबा फासी दी जाने वाली थी लेकिर रात को ये जेलर से आम खाने की छप रगट करता है जेलर को इस लड़के से अपने पुत्र की सरास्थ नहीं हो गया था इस पर जेलर उसे कुछ आम लाकर देता है लेकिन जब अगली सुबा जेलर फासी के लिए उस लड़के को लेने पहुचा तो वह पहले से ही तयार बैठा था जेलर ने देखा कि आम वहीं वैसे के वैसे रखे हुए हैं जिसे देख जेलर उस लड़के से पूचता है अगर तुम्हें आम खाने ही नहीं थे तो तुमने मगाये क्यों थे जिस पर वह लड़का बहुत भोले पन से उत्तर दिया जेलर ने कहा खेर कोई बात नहीं अब मैं इन्हें तुम्हारा उपहार समझकर उठा लेता हूँ और जेलर ने ये कहकर जैसे ही उन आमों को उठाना चाहा वैसे भी आम पिचक गया लड़का जोड जोडते ठाके मार कर हसने लगा और काफी देर तक हसता रहा उन्होंने उस आम को रात को ही चूस लिया था और उन्हें फुला कर रख लिया था दोस्तों ये बच्चा कोई और नहीं बलकि महान करंती कारी खुदी रामबोस थे जिन्हें 11 अगस 1908 को फासी दे दिया गया था ऐसे आजादी के दिवाने थे खुदी रामबोस जिनके सामने मौत थी फिर भी उन्हें मजाक सुझ रहा था